Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों देखिए, आप लोगों के लिए मैं फिर से स्टॉक लेके आ गया हूं indusind Bank लिमिटेड। अब देखिए, indusind Bank लिमिटेड के अंदर आप लोगों को मैंने एग्जिट लेवल बताने के बाद फिर से एंट्री करने के लिए नहीं बताया था, बस एंट्री एक ही जगह करने के लिए बताया था, बिलो 515। 515 भी क्यों बताया था दोस्तों? देखिए, इसके अंदर जो भी लेवल्स बनेंगे बिलो एवरेज हम लोगों को स्ट्रैटेजी बनने को मिलेगा तो 515, 520 के बिलो ही मिलेगा। वो अपने आप लोगों को पिछले वीडियो में बता चुका हूं। और आप लोग स्टॉक रिवर्सल जाता हुआ देख के एग्जिट मत करिए। इसके अंदर एक स्ट्रैटेजी भी बताया था, स्ट्रैटेजी यही थी दोस्तों मेरी, सेवन रुपीज़ के हिसाब से एवरेज, नाइन रुपीज़ और फाइव रुपीज़ और इलेवन, थर्टीन, फिफ्टीन रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करते जाइए अपने कैपिटल के हिसाब से। देखिए, आपने एंट्री करने के बाद भी स्टॉक के अंदर रिवर्सल आ गया है। रिवर्सल आने के बाद भी आपने एवरेज करा होगा तो आपका एवरेज लेवल किधर किधर बने हैं और कौन से कौन से लेवल पे बने हैं वो आप लोगों को आज के दिन आगे चल के चार्ट एनालिसिस पे बताने वाला हूं दोस्तों। देखिए, कभी भी कौन सा भी स्टॉक रिवर्सल जाते हुए दिखता है, जो स्टैंडर्ड स्टॉक हो या बिलो एवरेज स्टॉक हो या इंसेंट्रिक वैल्यू से ज़्यादा भी हो कम हो, कौन से भी स्टॉक में आप पैनिक होने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ऐसे जो स्टॉक्स होते हैं हम लोगों को डबल प्रॉफिट ही देते हैं अगर हम लोग एवरेज करने की कोशिश करेंगे तो। दोस्तों वो कैसे किधर आप लोगों को आगे चल के वीडियो में बताने वाला हूँ। देखिए, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों indusind Bank के अंदर आप लोगों को मैंने पिछले बार कहाँ दिया था दोस्तों एंट्री करने के नीचे, एंट्री करने के लिए बिलो 520, 520 से लेके स्टॉक चले गया था 185 लेवल के पास। 185 तक भी आप लोगों को मैंने एक ही बात कह के सपोर्ट बताई थी कि इसके अंदर 7, 5, 9, 11, 13, 15 रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करिए, आपका बिलो एवरेज बनेगा 500 के लेवल के नीचे। 100% श्योर दोस्तों मैं बता भी सकता हूँ कि पूरे के पूरे लेवल 500 के बिलो ही बने थे। और पिछली बार वीडियो में आप लोगों को मैंने अपलोड करके बता दिया था कि 520 पे एग्जिट करें, स्टॉक चले गया था 530 लेवल पे। अगर आपने 520 लेवल पे भी एग्जिट करा होगा मेरे स्ट्रैटेजी पकड़ के, आप लोगों को डबल से ट्रिपल, ट्रिपल से चौबल प्रॉफिट हुआ होगा दोस्तों अपने पोर्टफोलियो के अंदर। अभी भी आप लोगों को मैंने एक ही बात बताई थी, उसके बाद दोस्तों इधर मुझे कुछ दया, कुछ ना कुछ गड़बड़ ऐसे मोमेंट दिख रहा है, आप दरवाज़ा फोड़िए। अब देखिए दरवाज़ा फोड़ के देखें तो स्टॉक चले गया है दोस्तों 515 के नीचे, जो आप लोगों को मैंने बाइंग का सही अपॉर्चुनिटी एंड सही पोजीशन बताया था। उसके बाद इसके अंदर हम लोगों को एक ही लेवल मिला है एवरेज करने के लिए और दो लेवल भी मिले हैं, पर वो सेवन रुपीज़ के लेवल के थोड़े नज़दीक था। देखिए इसके अंदर हम लोगों ने अभी तक किया है दो लेवल एवरेज, वो है फाइव रुपीज़ का लेवल एवरेज और सेवन रुपीज़ का लेवल एवरेज। नाइन रुपीज़ का अब तक देखने को नहीं मिला है इसके अंदर, आगे चल के मिलेगा तो भी पैनिक मत होइए। वो कैसे किधर आप लोगों को मैं आगे चल के चार्ट analysis पे बता दूंगा। और जो भी इसके अंदर फ्राइडे के दिन डे हाई डे लो बना है, ये तो ज़्यादातर एक्सपेक्टेड नहीं था दोस्तों, इधर से अप मूव एक्सपेक्टेड था। अब ये एक्सपेक्टेड वैल्यू से भी कहीं नीचे डाउन ट्रेंड जा रहा है, वो भी आप लोगों को मैं आगे चल के समझा दूंगा। फ्राइडे के दिन इसका क्लोजिंग था दोस्तों five not seven point twenty पैसा, फ्राइडे यानी फोर्टीन अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी के दिन। अब चलिए आगे बढ़ जाता हूँ मैं चार्ट analysis के ऊपर। दोस्तों स्ट्रैटेजी हम लोगों को ऐसे बनाना चाहिए, अगर स्टॉक रिवर्सल लेगा तो भी हम लोगों को इसके अंदर सही लेवल पे एवरेज एंड सही लेवल पे हम लोगों को डबल प्रॉफिट कैसे आएगा उसका लेवल पता होना चाहिए दोस्तों। यही मैं अपने हर वीडियो में आप लोगों को बताते आता हूं और आप लोगों को मैं अच्छे से अच्छे लेवल दिखाते आता हूं। अब देखिए आप लोगों को मैंने 520 पे ही क्यों एग्जिट करने के लिए कहा था, क्योंकि स्टैंडर्ड लेवल पर कंसोलिडेट होने की कोशिश कर रहा था दोस्तों, पर इधर कंसोलिडेशन ये स्टॉक नहीं ले रहा था, क्योंकि इसके अंदर हम लोगों को आरएसए के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा ओवर सेलिंग देखने को मिल रही थी, पर देखिए स्टॉक रिवर्सल नहीं ले रहा था। इसके लिए मुझे डाउट आ रहा था कि क्या ये स्टॉक फिर से यहीं पे कंसोलिडेट होने की कोशिश करेगा वरना यहाँ से नीचे गिर जाएगा। मैं पक्का था दोस्तों स्टॉक के ऊपर कि स्टॉक गिरेगा ही गिरेगा, कितना ऊपर लेवल पे भी जाए, इसके लिए 520 पे एग्जिट करा दिया था। देखिए आपने 520 पे भी एग्जिट करा हो तो आप अच्छे से अच्छे डबल प्रॉफिट में एग्जिट करे होंगे दोस्तों। और आप लोगों को मैंने बिलो 515 के नीचे ही क्यों बाई करने के लिए कहा, क्योंकि देखिए बिलो 515 का ही ऐसा पोजीशन है जिधर स्टॉक रिवर्सल लिया 470 तक भी हम लोगों को इसके अंदर अच्छे से अच्छा पोजीशन लेके एक स्टैंडर्ड लेवल पे ठहरने को मिलेगा एंड ओवरऑल एवरेज हम लोगों को बिलो 500 के नीचे देखने को मिलेगा। इसके लिए मैं आप लोगों को कभी भी सही पोजीशन एंड स्ट्रैटेजी देके डबल प्रॉफिट दिलाने की कोशिश करता हूँ। देखिए ये बात भी बोल रहा हूँ, अगर 515 के नीचे आपने बाई किया है, 515 के नीचे आपने बाई किया है, पर ये स्टॉक यहाँ से ही जाते हुए 540 पे आपको एग्जिट मिल रहा है तो 540 पे एग्जिट हो जाइए। ये हम लोगों का नॉर्मल प्रॉफिट है, ये आप लोगों को पता ही होगा। अगर स्टॉक रिवर्सल लिया तो ही एवरेज मेंटेन करिए, एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करिए, जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ डबल प्रॉफिट के लिए।
और आप लोगों को मिल रहा है 510 पे ही आप लोगों का एक्चुअल प्रॉफिट से भी थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है। अगर आप सोच रहे हैं कि 510 पे भी एग्जिट हो जाए दोस्तों, आराम से 510 पे आप एग्जिट हो जा सकते हैं, पर मेरे लेवल पे आप रुकना चाहते हैं तो थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़ा पेशेंस लगेगा, बस पैनिक होना ही नहीं दोस्तों आप लोग, अगर आप मेरे टारगेट, मेरे एंट्री एंड मेरे एग्जिट लेवल पे आप ट्रेड कर रहे हैं तो। अब देखिए इसके अंदर जो भी रिवर्सल होने वाली थी आप लोगों को मैंने पहले ही बता दिया था, ये भी बता दिया था कि एग्जिट कर लीजिए, गिरने के बाद एंट्री करिए, स्टॉक चले गया है। इसके अंदर 515 के नीचे ही मैंने बाइंग बताई थी, 515 के नीचे आप लोगों ने फाइव रुपीज़ के हिसाब से देखे तो आप लोगों को एक एवरेज हुआ है, सेवन रुपीज़ के हिसाब से देखे तो आप लोगों को एक एवरेज हुआ है दोस्तों। अभी स्टॉक इसके नीचे भी रिवर्सल जाता हुआ दिखा तो अब आप क्या करिए, इसको नाइन रुपीज़ के हिसाब से एवरेज और इलेवन रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करिए, क्योंकि फाइव रुपीज़ के हिसाब से हम लोगों को एक ही बार कब एवरेज हुआ है, 510 के लेवल पे स्टॉक नीचे गया था, 500 के लेवल पे भी देखे तो हम लोगों को फाइव रुपीज़ के हिसाब से तीन बार एवरेज हुआ है दोस्तों। ये एक बार एवरेज 510 लेवल का था, सेवन रुपीज़ के हिसाब से एवरेज देखे तो सेवन रुपीज़ का हिसाब से एवरेज दो बार हुआ है दोस्तों। यानी आप लोगों का अब ओवरऑल एवरेज बना है 510 के बिलो। देखिए आप लोगों को इधर ही रिजल्ट मिल जा रहा है 510 के बिलो। ये आज के दिन आके रुका है दोस्तों, यानी फ्राइडे के दिन आके रुका है 507 के पास, यानी ये 510 के आगे जाता हुआ दिखा तो 520 पे जो आपने 515 के नीचे बिलो एंट्री किया है ये 520 पे भी जाता हुआ दिखा। आप लोग नीचे से नीचे लेवल में डबल प्रॉफिट से एग्जिट कर सकते हैं। ऐसी होती है दोस्तों स्ट्रैटेजी, आप यही स्ट्रैटेजी इस्तेमाल करके चले। देखिए आप लोगों को मैं आरएसआई में भी मूवमेंट क्या होता है वो भी बता देता हूँ। अब देखिए आरएसआई में भी कितने चालू लोग रहते हैं दोस्तों, माफ़ करिए वर्ड में इस्तेमाल करने के लिए, क्योंकि जो ऑपरेटर्स ही होते हैं स्टॉक के अंदर हम लोग को रिवर्सल देखने को नहीं मिली, पर आरएसआई में ओवर सेलिंग हो रही थी। आप देख सकते हैं बॉटम लेवल पे इधर झांसा दे रहा था बाइंग का, जो भी ये झांसे में अटके हैं दोस्तों वो लोग बहुत बुरी तरीके से अटके हैं। पर देखिए स्ट्रैटेजी 520 के नीचे बनाई है हम लोगों ने, आप वही स्ट्रैटेजी पे चल सकते हैं। यही पे ये बिलो टच कर सकता था दोस्तों बॉटम लेवल पर, थोड़ा अप ट्रेंड का झांसा चकमा देने के बाद फिर से बॉटम लेवल टच कराए, जो आप लोगों को मैं पहले से बताते आ रहा हूँ। अब चलिए आगे चल के आप लोगों को मैं इंट्राडे में कैसे ट्रेड करें वो वाले टारगेट बता दूंगा मंडे के लिए। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ जाते हैं।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, जाइए लिंक को हिट करिए और ज्वाइन कर लीजिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट नोट है, इंट्राडे के अंदर प्रॉफिट एंड लॉस होते ही रहता है। अगर हम लोग लॉस देखे डर जाएंगे, प्रॉफिट देखे खुश हो जाएंगे तो हम लोग सक्सेसफुल नहीं हो सकते। हम लोगों को लॉस और प्रॉफिट को इक्वल लेके चलना होगा और लॉस और प्रॉफिट होते ही रहता है, उसको लेके ही चलना होगा दोस्तों।
दोस्तों मंडे के दिन बाइंग का पोजीशन बने, सेलिंग का पोजीशन बने, आप मेरे टारगेट लेके चल सकते हैं। मंडे के दिन ट्रेड करने के लिए आप अभी स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। ये टारगेट्स हैं दोस्तों सेवनटीन्थ अगस्त 2020 मंडे के लिए। अब देखिए मंडे के दिन भी आप मेरे टारगेट्स पे पेपर वर्क करना चाह सकते हैं दोस्तों, पेपर वर्क कर सकते हैं। अगर आप स्टॉक मार्केट के लिए नहीं हैं, मेरे टारगेट के लिए नहीं भी हैं दोस्तों, आप पहले पेपर वर्क करिए। पेपर वर्क दोस्तों एक महीने के लिए करिए, क्योंकि एक, एक हफ्ते में प्रॉफिट एंड लॉस होते रहता है, पर हम लोगों को एक महीने के अंदर ओवरऑल प्रॉफिट क्या हो रहा है, ओवरऑल नुकसान क्या हो रहा है, वो हम लोगों को समझ में आ जाएगा। अगर आप मंडे के दिन से ही पेपर वर्क करना स्टार्ट कर रहे हैं तो देखिए स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना कम प्रॉफिट हो रहा है, आप लोगों को समझ में आ जाएगा दोस्तों।